हेलो एवरीवन, मैं आज इस वीडियो में आपको pregnancy के जो बहुत ही अर्ली सिम्टम्स होते हैं, यानी कि वन वीक की pregnancy में भी जो सिम्टम्स दिखाई दे सकते हैं उनके बारे में आपको बताने वाली हूँ। एक्चुअली pregnant होने के एक हफ्ते के बाद क्या सिम्टम्स आते हैं। तो एक्चुअली pregnant होना यानी कि जब एम्ब्रियो जो है वो आपके यूट्रस में इम्प्लांट हो जाता है, उस दिन से आपकी एक्चुअल pregnancy स्टार्ट होती है। सबसे पहली चीज़ तो क्या होती है कि जब आपका इम्प्लांटेशन होता है उस टाइम पे थोड़े ब्लड वेसल्स रप्चर होते हैं और उससे थोड़ी सी ब्लीडिंग होती है और आ, कुछ महिलाएँ उसको नोटिस कर सकती हैं एक हल्की स्पॉटिंग की तरह या पिंकिश डिस्चार्ज वेजाइना में से हो सकता है उस टाइम पे। तो ये चीज़ पॉसिबल है ज़रूर, लेकिन एक चीज़ का ध्यान इसमें रखना है कि हर किसी को, इनफैक्ट ज़्यादातर लेडीज़ को ये जो symptoms है, सिम्टम है ये वो ऑब्जर्व नहीं करती है। इसलिए आजकल इंटरनेट में और यूट्यूब में ये चीज़ बहुत फेमस हो गई है कि इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग इसको कहा जाता है। इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग तो सब लोग सोचने लगे इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग तो सबको होती होगी, लेकिन होती नहीं है, ऐसा नहीं होता है। बहुत ही कम कोई रेयरली नोटिस कर सकता है कि उसको इम्प्लांटेशन के टाइम पे थोड़ी ब्लीडिंग, थोड़ी सी क्रैम्पिंग यूट्रस में महसूस हो सकती है, सबको नहीं होती है। तो ये इतना कोई रिलायबल सिम्टम नहीं होता है pregnancy का। सबसे रिलायबल सिम्टम जो pregnancy का होता है अर्ली सिम्टम, वो ये है कि आपका पीरियड मिस होता है। पीरियड मिस होना मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट रिलायबल सिम्टम होता है pregnancy का। pregnancy के symptoms अभी मैं आपको बताने जा रही हूँ कि most early symptoms of pregnancy क्या होते हैं। uh, सबसे पहले तो एक बहुत ही कॉमन सिम्टम होता है pregnancy का कि आपको सिकनेस फील होने लग जाती है जब भी आप pregnant होती हैं। उसके बाद आपका जी मिचलाने लग जाता है, खाना पकता है तो उसकी स्मेल जो है बिल्कुल टॉलरेट नहीं होती है और वॉमिटिंग का मन करता है, किसी किसी को वॉमिटिंग भी होती है। तो इस तरीके से नोजिया और वॉमिटिंग कुछ अर्ली symptoms होते हैं pregnancy के। इसके अलावा फटीग एक बहुत कॉमन है सिम्टम early pregnancy का, यानी कि थकान रहती है। फटीग का मतलब होता है थकान, तो थकान रहने आपको लग जाती है। ये सब जो आपकी बॉडी में pregnancy से रिलेटेड हार्मोनल चेंजेस होते हैं उनकी वजह से होता है। ब्रेस्ट में आपको अपने कुछ चेंजेस महसूस होने लग जाते हैं, आपको ब्रेस्ट्स में भारीपन महसूस होता है, टेंडरनेस हो सकती है। टेंडरनेस मतलब होता है अगर किसी एरिया को छूने पे वहाँ पे दर्द होता है तो उसको टेंडरनेस बोलते हैं। तो ये सिम्टम भी आपके ब्रेस्ट्स में नोटिसेबल होता है। इसके अलावा क्या होता है कि आपकी जो निपल्स के सराउंडिंग एरियोला वाला पोर्शन होता है उसमें पिगमेंटेशन ज़्यादा होने लग जाता है, उसका कलर जो है वो डार्क होने लग जाता है। कई महिलाओं में यूरिनेशन, फ्रिक्वेंटली यूरिनेट करने की अर्जिंग होती है, कई बार साथ में ब्लोटिंग हो सकती है या गैस की और इंडाइजेशन की प्रॉब्लम बढ़ जाती है। कई बार फूड क्रेविंग्स होने लग जाती हैं या जो चीज़ें पहले नहीं पसंद थी कई बार उनकी क्रेविंग होने लग जाती है, या किसी पर्टिकुलर फूड आइटम के लिए बहुत ज़्यादा मन करता है कि ये तुरंत खाने को मिल जाए, या फिर कुछ पर्टिकुलर फूड आइटम्स के लिए बिल्कुल ही एवर्जन हो जाता है, बिल्कुल टॉलरेट ही नहीं होते। कुछ महिलाओं को मुंह में थोड़ा मेटालिक सा टेस्ट महसूस हो सकता है। तो इस तरीके से ये कुछ साइंस होते हैं pregnancy के जो बहुत ही अर्ली स्टेजेस में भी अपीयर हो सकते हैं। लेकिन जैसा कि मैंने आपको पहले भी क्लियर कर दिया कि pregnancy कंफर्म सिर्फ और सिर्फ pregnancy टेस्ट से ही हो सकती है, तो कुछ महिलाओं में हो सकता है कि ये सिम्टम्स हो लेकिन फिर भी pregnancy ना हो, और कुछ महिलाओं में हो सकता है कि ये सिम्टम्स ना हो फिर भी pregnancy हो। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है, कंफर्मेशन सिर्फ आपका pregnancy टेस्ट से होगा। और सबसे ज़्यादा जो इम्पॉर्टेंट सिम्टम होता है pregnancy का वो आपका मिस्ड पीरियड होता है, यानी कि आपका पीरियड जिस डेट पे आने वाला था उस पे नहीं आता है। तो होपफुली आज का ये वीडियो आपको कुछ अच्छा लगा होगा, काम का लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।